हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अखिल और आज की इस वीडियो में हम mensuration 3D से पार्ट फाइव करेंगे। इसमें हम क्वेश्चन नंबर 27 से स्टार्ट करेंगे क्योंकि 27 से पहले जितने भी क्वेश्चन हैं वो हमने पिछली वाली वीडियोस में कवर कर लिया है। तो स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। देखो इसमें पहला क्वेश्चन क्या दिया है, किसी घनाभ के तीन संगत फलकों के क्षेत्रफलों का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार है। देखो स्टार्टिंग में हमें दिया है कोई घनाभ है, ठीक है, यानी जिसकी लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई अलग अलग है और तीन संगत फलक। फलक क्या होता है, जैसे एग्जांपल के लिए अगर आप किसी कमरे में खड़े होते हैं तो कमरे में फलक क्या होंगे, जो उसकी दीवारें होंगी वही उसकी फलक होंगी। तो यानी अगर मैं संगत फलक की बात करूं तो एक दीवार अगर मैं इसको लेता हूं तो इसके संगत कौन कौन से होंगे, बाकी दीवारें। पहले अगर मैं इसको लेता हूँ तो पहली ये वाली ले ली, दूसरी ये वाली ले ली और तीसरी ये वाली ले ली, क्योंकि मुझे तीन संगत फलकें लेनी है। और अगर लंबाई को मैं एल मानता हूँ, चौड़ाई को मैं बी मानता हूँ, ऊंचाई को मैं एच मानता हूँ, तो ये भी एच होगा, ये भी बी होगा, ये भी एल होगा। और इनका मुझे क्या निकालना है, क्षेत्रफलों का अनुपात। तो पहली फलक हो गई ये सामने वाली, इसकी लंबाई और चौड़ाई है, लंबाई है एल, चौड़ाई है एच, तो एल इंटू एच ये है दो का अनुपात है तो यहाँ पे दो हो जाएगा। दूसरी अगर मैं इसको लेता हूँ तो इसकी लंबाई है बी और चौड़ाई है एच, तो ये हो जाएगा बी इंटू एच, इसका हमें दिया है तीन। और तीसरी वाली ये वाली, ठीक है, तो इसकी लंबाई एल है और चौड़ाई है बी, तो एल इंटू बी बराबर हो जाएगा चार। देखो ये अनुपात दिया है तो अगर मैं एक्स से गुणा करता हूँ तो ये हो जाएगा दो एक्स, तीन एक्स और चार एक्स। आगे दिया है तथा इनका जो आयतन है वो नौ हज़ार घन सेंटीमीटर है। आयतन का मतलब एल गुणा बी गुणा एच, इसकी वैल्यू हमें दी है नौ हज़ार सेंटीमीटर क्यूब। तो मुझे क्या निकालना है, घनाभ की सबसे छोटी भुजा की लंबाई मुझे निकालनी है। तो मैं कैसे निकालूंगा, सबसे पहले इसको सॉल्व करूंगा। देखो अगर मैं इन सबको गुणा करता हूँ तो एल दो बार है तो ये हो जाएगा एल स्क्वायर, बी भी दो बार है तो बी का स्क्वायर, एच भी दो बार है तो एच का स्क्वायर। इनको भी गुणा करना पड़ेगा तो तीन चौको बारह दूनी चौबीस एक्स, तीन बार है तो एक्स का क्यूब। अब स्क्वायर है तो एल बी एच का होल स्क्वायर बराबर चौबीस एक्स क्यूब हो जाएगा और इसकी वैल्यू मुझे दी है नौ हज़ार के बराबर है। तो यहाँ पर टोटल आएगा ये नौ हज़ार इसका स्क्वायर, यानी नौ हज़ार गुणा नौ हज़ार मैं लिख सकता हूँ। और ये चौबीस जो है इसको मैं नीचे लेके आऊँगा तो बट्टे में हो जाएगा ट्वेंटी फोर, तो ये हो जाएगा एक्स क्यूब, ठीक है। अब देखो एक्स क्यूब का मतलब अगर मैं इसको इधर लेके आता हूँ तो इसकी पावर एक बटा तीन होगी, ठीक है। तो एक बटा तीन यानी मैं क्या करूँगा, देखो नौ हज़ार में से अगर मैं जीरो जीरो निकालता हूँ, इसको लिख सकता हूँ नौ गुणा दस गुणा दस गुणा दस, तो ये होगा दस का क्यूब।
ठीक है, तो दस का क्यूब होने का मतलब क्या है, इसकी पावर एक बटा तीन होगी, तो इससे ये कैंसिल, यानी एक दस बार आएगा। तो तीन का जोड़ा बना के एक बाहर आ रहा है, इसका मतलब देखो ये एक बाहर आ गया, यहाँ पे बचा क्या नौ, और यहाँ पे भी इसमें भी यही करेंगे, नौ गुणा दस गुणा दस गुणा दस, तो ये दस बाहर आएगा तो गुणा दस हो जाएगा, इंटू यहाँ पे क्या बचा नौ गुणा नौ, तो नौ गुणा नौ इसको मैं लिख सकता हूँ तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, तो एक जोड़ा ये बन रहा है तीन का, तो तीन बार आएगा, बचा क्या ये वाला तीन, ठीक है, तो ऊपर बचा ये वाला तीन और बटे में ट्वेंटी फोर। तो इससे मैं अगर इसको कैंसिल करता हूँ तो यहाँ पे होगा आठ और आठ होता है दो गुणा दो गुणा दो, तो कितना हो जाएगा ये बटे में हो जाएगा दो, तो इससे ये कैंसिल, तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच, तो ये टोटल हो रहा है पाँच तीन पंद्रह यानी डेढ़ सौ। ठीक है, तो x की वैल्यू मैंने यहाँ से निकाल दी डेढ़ सौ। अब मैं x की वैल्यू यहाँ पे रख दूंगा तो जो L और B की वैल्यू आएगी वो कितनी होगी, डेढ़ सौ गुणा दो, यानी ये हो जाएगी पंद्रह दूनी तीन, तीन सौ, यानी ये टोटल तीन सौ हो जाएगी। इसी प्रकार से b इंटू एच की वैल्यू पंद्रह ती पैंतालीस, चार सौ पचास, और L और B की वैल्यू ये हो जाएगी पंद्रह चौको साठ, छः सौ के बराबर। अब मुझे क्या निकालनी है, सबसे छोटी भुजा निकालनी है, तो कैसे निकालूंगा मैं, देखो L, B और H की वैल्यू मेरे पास है नौ हज़ार, तो सबसे छोटी भुजा के लिए मैं इनमें से सबसे बड़ा वाला नंबर लूँगा, यानी सबसे बड़ा वाला नंबर ये है तो इसको लूँगा। तो यहाँ पे मैं अगर मैं बटे में करता हूँ एल बी, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में एल बी है, बराबर यहाँ पे बटे में हो जाएगा छः सौ, तो एल बी से एल बी कैंसिल, यानी एच बराबर कितना आएगा, दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल, इससे इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह, तो जो एच की वैल्यू आएगी वो आएगी पंद्रह सेंटीमीटर। इसका मतलब सबसे छोटी भुजा हाइट होगी जो पंद्रह सेंटीमीटर होगी, यानी बी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, तो इस प्रकार से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो मैंने आपको पिछली वाली वीडियो में भी बताया होगा कि इनको मैं डिटेल से सॉल्व करूंगा, यानी कोई भी स्टेप जंप नहीं करूंगा। और स्टेप जंप नहीं करने का मतलब है कि इसमें टाइम ज़्यादा लगने वाला है। टाइम तो ज़्यादा लगेगा बट आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे। ठीक है, और अगर आपको क्वेश्चन समझ में आ गए तो आप बाद में स्टेप जंप करके अपना टाइम सेव कर सकते हैं। ठीक, तो इस प्रकार से इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, किसी घनाभ की माप 25 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर तथा 4 सेंटीमीटर है। एक घन का आयतन इस घनाभ के आयतन का आधा है। तो जो घन का आयतन है वो घनाभ के आयतन का कितना है, आधा है। तो घनाभ का आयतन होता है L into B into H और घन का आयतन होता है भुजा क्यूब। तो यहाँ पे मैं ए क्यूब कर देता हूँ, इंटू यहाँ पे हो जाएगा एक बटा दो, और इनकी वैल्यू मुझे दी है पच्चीस सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हो जाएगा पच्चीस गुणा बीस गुणा चार और हो जाएगा सेंटीमीटर क्यूब इंटू एक बटा दो। तो इससे ये वाला कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे होगा दो, तो पच्चीस दूनी पचास दूनी सौ, तो ये हो जाएगा सौ और एक जीरो ये भी है तो हज़ार सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। तो ए क्यूब बराबर इसके बराबर, तो ए की वैल्यू मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ। देखो यहाँ पे इसको मैं लिख सकता हूँ टेन सेंटीमीटर का होल क्यूब, क्योंकि ये दस का क्यूब है। तो अब क्या हो जाएगा, क्यूब से क्यूब कैंसिल, यानी ए की वैल्यू मैं यहाँ से निकाल सकता हूँ दस सेंटीमीटर। मुझे क्या चाहिए, घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए। तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है सिक्स ए स्क्वायर और ए की वैल्यू मुझे पता है, तो सिक्स इंटू ए स्क्वायर यानी दस गुणा दस, तो कितना हो जाएगा ये छः सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका मतलब बी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, तो इस प्रकार से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, किसी घन के विकर्ण की लंबाई छः सेंटीमीटर है, तो घन का विकर्ण क्या होता है, अंडर रूट थ्री ए। इसकी वैल्यू मुझे दी है छः सेंटीमीटर। मुझे क्या निकालना है, घन का आयतन, यानी मुझे ए क्यूब की वैल्यू चाहिए। तो पहले मैं ए की वैल्यू निकालूंगा, तो ए बराबर हो जाएगा six upon root three centimetre. अब देखो रूट को तो हम बटे में लेते नहीं है, तो इसका परिमेयकरण करना होगा, तो रूट थ्री से गुणा कर देंगे। ठीक है, तो रूट थ्री और रूट थ्री यहाँ पे हो जाएगा थ्री, और तीन से इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा टू रूट थ्री सेंटीमीटर। तो ए की वैल्यू मैंने निकाल दी, अब इसकी वैल्यू मैं यहाँ पे रख दूंगा, तो कितना हो जाएगा ये root two root three centimetre का होल क्यूब। तो पहले दो का क्यूब होगा जो कि आठ होता है, और यहाँ पे root three into root three into root three, तो इसमें तीन होगा और ये रूट थ्री और साथ में सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर का क्यूब। तो कितना हो रहा है ये आठ तिया चौबीस, यानी टोटल हो रहा है चौबीस रूट थ्री सेंटीमीटर क्यूब। इसका मतलब बी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, तो इस प्रकार से इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक घन के विकर्ण की लंबाई नौ अंडर रूट थ्री सेंटीमीटर है, तो घन का विकर्ण है यानी ए रूट थ्री की वैल्यू हमें दी है नौ अंडर रूट थ्री सेंटीमीटर है, तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, यानी ए की वैल्यू हो जाएगी नौ सेंटीमीटर। हमें क्या निकालना है, इसके संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना होगा। तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल घन का होता है सिक्स ए स्क्वायर, तो यहाँ पे हो जाएगा सिक्स इंटू ए स्क्वायर यानी नौ गुणा नौ, और सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर का स्क्वायर हो जाएगा, तो नौ नौ इक्यासी गुणा छः, तो छः और आठ छः के अड़तालीस, यानी चार सौ छियासी सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका मतलब बी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, तो इस प्रकार से इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक घन के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है सिक्स ए स्क्वायर, इसकी वैल्यू मुझे दी है एक तीन दो पाँच चार सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ से मैं ए की वैल्यू निकाल सकता हूँ, तो छः से काटूंगा तो छः दूनी बारह, छः दूनी बारह भाग नहीं जाएगा जीरो और नौ छः का चौवन, तो ए स्क्वायर की वैल्यू इसके बराबर आ रही है। अब मैं ए की वैल्यू निकालूंगा तो इसका रूट हो जाएगा, ठीक है, बाईस जीरो नौ। अब देखो स्टार्टिंग में नौ आ रहा है, इसका मतलब या तो सात का होगा या तो तीन का होगा, और यहाँ पे बाईस है यानी यहाँ पे चार होगा, यहाँ पे भी चार होगा। तो ये किसका रूट होगा, फोर्टी सेवन का रूट होगा। तो इसका मतलब ए की वैल्यू आ जाएगी फोर्टी सेवन सेंटीमीटर। अब मुझे क्या निकालना है, इसके विकर्ण की लंबाई कितनी होगी। तो विकर्ण की लंबाई कितनी हो जाएगी, विकर्ण की लंबाई होती है रूट थ्री ए, क्योंकि घन है और घन के विकर्ण की लंबाई इसके बराबर होती है। तो यहाँ पे ए की वैल्यू है फोर्टी सेवन इंटू यहाँ पर जाएगा रूट थ्री, इसका मतलब डी वाला हमारा आंसर जाएगा। ठीक, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक घन के विकर्ण की माप चार अंडर रूट थ्री सेंटीमीटर है। तो विकर्ण दिया है, घन का विकर्ण होता है रूट थ्री ए, इसकी वैल्यू है चार अंडर रूट थ्री के बराबर। तो इससे ये कैंसिल, तो ए की वैल्यू हो जाएगी चार सेंटीमीटर। मुझे क्या निकालना है, घन का आयतन, यानी ए क्यूब की वैल्यू मुझे चाहिए। तो इसका क्यूब करना होगा, तो चार का क्यूब होता है सिक्सटी फोर और सेंटीमीटर क्यूब, यानी सी वाला हमारा आंसर। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक घन का आयतन 512 सेंटीमीटर क्यूब है। तो घन का आयतन होता है ए क्यूब या भुजा क्यूब, इसकी वैल्यू है 512 सेंटीमीटर क्यूब। तो ये आठ का क्यूब होता है, तो आठ सेंटीमीटर का होल क्यूब हो जाएगा। तो क्यूब से क्यूब कैंसिल, यानी ए की वैल्यू आ रही है आठ सेंटीमीटर। मुझे क्या निकालना है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो जो घन होता है उसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है ए स्क्वायर। तो सिक्स इंटू ए की वैल्यू है आठ गुणा आठ, तो आठ अटा चौंसठ गुणा छः, तो छः चौको चौबीस, यानी स्टार्टिंग में चार किसके आ रहा है, इसके, यानी डी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, तो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक घनाभ का आयतन एक घन से दोगुना है। तो घनाभ का आयतन होता है L into B into H, इसका जो आयतन है वो घन के आयतन का, तो घन का आयतन होता है ए क्यूब, इसका दो गुना है तो मैंने दो गुना कर दिया। आगे दिया है यदि घनाभ की भुजाएं नौ, आठ और छः हैं, तो यहाँ पे मैं वैल्यू रख दूंगा, तो लंबाई है नौ इंटू चौड़ाई है आठ और ऊंचाई है छः, तो ये हो जाएगा सेंटीमीटर क्यूब बराबर ए क्यूब इंटू दो, तो दो से मैं इसको काट सकता हूँ, तो यहाँ पे हो जाएगा तीन, तो नौ तीन सत्ताईस गुणा आठ, तो आठ सत्ता छप्पन, आठ दूनी सोलह और पाँच इक्कीस सेंटीमीटर क्यूब बराबर हो जाएगा ए क्यूब के। तो दो सौ सोलह होता है छः का क्यूब, तो छः सेंटीमीटर का होल क्यूब बराबर हो जाएगा ए क्यूब। तो इससे ये कैंसिल, यानी ए की वैल्यू आ जाएगी छः सेंटीमीटर। तो मुझे क्या निकालना है, घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है सिक्स ए स्क्वायर, तो ये हो जाएगा six into six into six, यानी छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह। इसका मतलब बी वाला हमारा आंसर जाएगा। ठीक, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, 25 सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन को पिघलाकर 5 सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन बनेंगे। तो देखो इसको मैं कैसे सॉल्व करूँगा। देखो इसमें पहले दिया है कि जो घन है उसकी जो भुजा है वो 25 सेंटीमीटर है, ठीक है, तो उसका टोटल वॉल्यूम कितना हो जाएगा, इसका क्यूब हो जाएगा। ठीक, तो ये टोटल वॉल्यूम हो गया। अब इससे मुझे क्या करना है, 5 सेंटीमीटर भुजा वाले घन बनाने हैं। तो 5 सेंटीमीटर भुजा वाले घन का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, इसका भी मैं क्यूब करूँगा, और कितने घन बनेंगे, मान लीजिए एक्स घन बनते हैं, तो ये मैंने एक्स से गुणा कर दिया। अब मुझे एक्स की वैल्यू चाहिए तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे 25 का स्क्वायर खोल दूंगा, यानी 25 का क्यूब, इसका मतलब 25 गुणा 25 गुणा 25, और 5 का क्यूब इसको नीचे लेके जाएंगे। ठीक है, तो इसके नीचे आ जाएगा तो ये हो जाएगा 5 गुणा 5 गुणा 5। अब इसको सॉल्व करेंगे तो 5 से ये कैंसिल, 5 से ये कैंसिल और 5 से ये कैंसिल, तो 5 का क्यूब यानी 125 घन बनेंगे, इसका मतलब सी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, लोहे के तीन घनों के सिरों की लंबाई क्रमशः 6 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर तथा 10 सेंटीमीटर है। इन्हें पिघलाकर नए घन की प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी होगी, ये हमें निकालना है। देखो इसमें दिया है कि लोहे के तीन घन है, तीनों को पिघलाना है, यानी उनका जो आयतन होगा पहले का, दूसरे का और तीसरे का, उनको पिघलाकर एक नया घन बनाना है। ठीक है, और इसकी मुझे लंबाई निकालनी है। तो देखो मैं कैसे निकालूंगा। देखो जो घन का आयतन होता है वो होता है भुजा क्यूब, तो यानी पहले घन का ए वन क्यूब, दूसरे का ए टू क्यूब प्लस तीसरे का ए थ्री क्यूब, इसकी वैल्यू हो जाएगी, अगर मैं इसको ए मानता हूँ या कैपिटल ए मानता हूँ तो इसका क्यूब हो जाएगा, और इसकी वैल्यू मुझे दी है पहले की छः सेंटीमीटर है तो छः का क्यूब हो जाएगा यानी दो सौ सोलह प्लस दूसरे का आठ सेंटीमीटर है तो आठ का स्क्वायर हो जाएगा पाँच सौ बारह, स्क्वायर नहीं क्यूब सॉरी, ठीक है, ये हो जाएगा पाँच सौ बारह प्लस तीसरे का दस है तो दस का क्यूब हो जाएगा एक हज़ार। अब इनको जोड़ेंगे तो ये टोटल कितना आ रहा है, छः और दो आठ, एक और एक दो, पाँच दो सात और एक, यानी सत्रह सौ अट्ठाईस के बराबर आ रहा है। तो ए क्यूब की वैल्यू इसके बराबर है, तो मुझे लंबाई निकालनी है यानी ए की वैल्यू चाहिए, और ये किसका क्यूब होता है, ये बारह का क्यूब होता है, साथ में सेंटीमीटर भी होगा, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब भी होगा। तो यहाँ पे बारह सेंटीमीटर का होल क्यूब हो जाएगा बराबर ए क्यूब। तो इससे ये कैंसिल, यानी एक भुजा की जो लंबाई है वो आई बारह सेंटीमीटर, इसका मतलब ए वाला हमारा आंसर होगा। ठीक, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक घन का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल डेढ़ सौ वर्ग सेंटीमीटर है, तो घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है सिक्स ए स्क्वायर, इसकी वैल्यू मुझे दी है डेढ़ सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। तो छः से काटूंगा तो छः दूनी बारह और छः पंजे तीस, तो ए स्क्वायर बराबर हो रहा है पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर, तो ये होता है पाँच का स्क्वायर, ठीक है। तो पाँच सेंटीमीटर का होल स्क्वायर मैं कर दूंगा, तो इससे ये कैंसिल, यानी ए बराबर आ रहा है पाँच सेंटीमीटर। अब मुझे इसका आयतन निकालना है, तो घन का आयतन होता है भुजा क्यूब, तो इसका क्यूब हो जाएगा यानी 125 सेंटीमीटर क्यूब, इसका मतलब बी वाला हमारा आंसर। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, धातु के बने एक घन की प्रत्येक भुजा 12 सेंटीमीटर है, इसे पिघलाकर तीन छोटे छोटे घनों में डाला गया है। तो देखो क्या दिया गया है कि एक घन है, कोई घन है और इसको पिघलाना है, इसको पिघलाकर तीन छोटे छोटे घन बनाने हैं, ठीक है, छोटे छोटे घन बनाने हैं। यदि इसमें से दो घनों की जो भुजाएं हैं वो क्रमशः छः सेंटीमीटर तथा आठ सेंटीमीटर हैं, तो तीसरे घन की प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी होगी ये मुझे निकालना है। देखो बड़ा घन है, उसकी एक भुजा मुझे दी है बारह सेंटीमीटर है, तो मुझे इसका आयतन निकालना होगा। तो आयतन होता है भुजा क्यूब, तो बारह का होल क्यूब हो जाएगा। अब इसको पिघलाकर मुझे तीन घन बनाने हैं, पहले की भुजा मुझे दी है छः है, तो इसका भी आयतन निकालूंगा तो इसका क्यूब हो जाएगा, प्लस दूसरे घन का आयतन हो जाएगा आठ, भुजा दी है आठ तो इसका क्यूब हो जाएगा, और तीसरे का मुझे निकालना है तो मान लीजिए इसका ए क्यूब है, ठीक है, क्योंकि आयतन होता है ए क्यूब। तो अब इसको सॉल्व करूंगा तो क्या हो जाएगा, ये बारह का क्यूब जो कि मैंने अभी निकाला था सत्रह सौ अट्ठाईस, छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह, प्लस आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह। अब इसको जोड़ेंगे तो छः और दो आठ, एक और एक दो, पाँच और दो सात। तो अगर मैं इसको इधर लेके आता हूँ तो ये माइनस हो जाएगा, यानी सात सौ अट्ठाईस माइनस करना पड़ेगा, तो ये टोटल हो रहा है एक हज़ार बराबर यहाँ पे क्या बचेगा ए क्यूब। तो ए क्यूब की वैल्यू आ रही है एक हज़ार, तो एक हज़ार किसका क्यूब होता है दस का क्यूब, साथ में सेंटीमीटर क्यूब भी आएगा, ठीक है, दस सेंटीमीटर का क्यूब मैं इसको कर सकता हूँ। तो क्यूब से क्यूब कैंसिल, यानी ए की वैल्यू आ रही है दस सेंटीमीटर, और यही मुझे निकालना है, इसका मतलब ए वाला हमारा आंसर होगा, ठीक। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक ठोस घनाभ की भुजाएं क्रमशः बहत्तर सेंटीमीटर, पचहत्तर सेंटीमीटर तथा एक सौ पैंतीस सेंटीमीटर है। ऐसे घन की प्रत्येक भुजा की लंबाई कितनी होगी जिसका आयतन इस ठोस घनाभ के आयतन के बराबर है। इसमें दिया है कि जो घन का आयतन है यानी ए क्यूब की जो वैल्यू है वो घनाभ के आयतन के बराबर है, यानी L into B into H के बराबर है, और L into B into H की वैल्यू मुझे दी है बहत्तर सेंटीमीटर इंटू पिचहत्तर सेंटीमीटर इंटू एक सौ पैंतीस सेंटीमीटर, तो यहाँ पे सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। अब देखो इसको मैं कैसे सॉल्व करूँगा, बहत्तर को लिख सकता हूँ मैं बारह गुणा छः, बारह छक्का बहत्तर, पिचहत्तर को लिख सकता हूँ पच्चीस गुणा तीन और पैंतीस को लिख सकता हूँ पंद्रह गुणा नौ। तो देखो मुझे तीन तीन के जोड़े बनाने हैं क्योंकि मुझे क्यूब की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ से इसको मैं लिख सकता हूँ चार गुणा तीन और इसको लिख सकता हूँ तीन गुणा दो तो देखो तीन कितनी बार आएगा, एक दो तीन, तो तीन के स्थान पर मैंने एक तीन बाहर ले लिया, ठीक है, इंटू दो भी तीन बार आ गया, चार यहाँ पे दो गुणा दो और एक ये तीन ये वाला, तो दो तीन बार आ गया तो दो मैंने बाहर ले लिया। अब बचा क्या, बारह भी हो गया, छः भी हो गया, ये वाला तीन भी हो गया। अब इसमें पच्चीस को मैं लिख सकता हूँ पाँच गुणा पाँच और इसमें इसको मैं लिख सकता हूँ पाँच गुणा तीन। तो देखो पाँच भी तीन बार आ गया तो पाँच भी मैंने बाहर ले लिया। अब यहाँ पे नौ को लिख सकता हूँ मैं तीन गुणा तीन, तो तीन भी तीन बार आ रहा है तो एक तीन मैंने बाहर ले लिया। तो कितना आ रहा है यहाँ पे, एक ही जो टोटल वैल्यू आएगी वो आएगी पाँच दूनी दस, तीन तीन नौ, यानी टोटल नब्बे के बराबर आ जाएगी, तो नब्बे सेंटीमीटर हो जाएगा। इसका मतलब जो घन की लंबाई होगी वो नब्बे सेंटीमीटर होगी, यानी डी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है, आठ सेंटीमीटर कोर वाले दो घनों को उनके सिरों से मिलाने पर प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा। देखो दो घन हमें दिए गए हैं, ठीक है, और जो प्रत्येक की लंबाई है वो आठ सेंटीमीटर है, तो घन की लंबाई चौड़ाई ऊंचाई बराबर होती है, तो आठ लंबाई आठ चौड़ाई और आठ ऊंचाई, ठीक है, ये भी आठ आठ और आठ। अब देखो इन दोनों को मिलाया गया और एक घनाभ बनाया गया, तो जो घनाभ बना उसकी जो लंबाई होगी वो कितनी होगी, आठ ये है आठ ये है, यानी टोटल सोलह सेंटीमीटर उसकी लंबाई होगी। चौड़ाई कितनी होगी, देखो चौड़ाई में कोई परिवर्तन नहीं होगा क्योंकि केवल लंबाई जोड़ी जा रही है, तो चौड़ाई आठ ही रहेगी। इसी प्रकार से ऊंचाई में भी कोई परिवर्तन नहीं होगा तो ऊंचाई भी आठ ही रहेगी, ठीक है। और मुझे क्या निकालना है, ये जो घनाभ बना इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, टू इंटू इनका गुणा इनका गुणा और इनका गुणा, तो सोलह गुणा आठ प्लस आठ गुणा आठ प्लस सोलह गुणा आठ, तो कितना हो जाएगा। देखो ये दो बार है तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ दो गुणा सोलह गुणा आठ प्लस आठ गुणा आठ। अब यहाँ से मैं आठ यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, तो यहाँ से मैं आठ गुणा आठ कॉमन ले सकता हूँ, तो दो गुणा आठ गुणा आठ मैंने कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे क्या बचा, इसको मैं लिख सकता हूँ दो गुणा आठ, तो ये कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे बचा दो दूनी चार प्लस यहाँ पे बचा एक, तो ये हो गया पाँच। तो कितना हो रहा है ये, पाँच दूनी दस गुणा आठ आठा चौंसठ, तो ये हो रहा है छः सौ चालीस, इसका मतलब सी वाला हमारा आंसर। ठीक, तो इस प्रकार से इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, 125 घन सेंटीमीटर आयतन वाले तीन समान घनों को परस्पर साथ रखकर किनारों से इस प्रकार जोड़ा गया कि एक घनाभ बन जाता है, तो इस घनाभ का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा। देखो स्टार्टिंग में हमें दिया है 125 घन सेंटीमीटर आयतन वाले तीन घन हैं, ठीक है, तीन समान घन का मतलब देखो घन का आयतन मुझे दिया है, एक क्यूब की वैल्यू है 125 सेंटीमीटर क्यूब, तो यहाँ से एक ही वैल्यू निकल जाएगी पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। और तीनों जो घन हैं वो समान हैं, इसका मतलब पहला घन, दूसरा घन और तीसरा घन, तो प्रत्येक की जो भुजा होगी वो पाँच पाँच होगी, तो लंबाई भी पाँच, चौड़ाई भी पाँच और ऊंचाई भी पाँच, और यहाँ पे भी पाँच, यहाँ पे भी पाँच, तो ये सब पाँच पाँच होंगे। अब एक घना बनाया गया, तो इसमें भी देखो जो एल होगी वो होगी पाँच प्लस पाँच प्लस पाँच, यानी एल तो होगी पंद्रह, बी में भी कोई परिवर्तन नहीं होगा और एच में भी कोई परिवर्तन नहीं होगा, जैसे हमने पिछले वाला क्वेश्चन करा था। इसका भी मुझे क्या निकालना है, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है, यानी टू इंटू इनको गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह गुणा पाँच, फिर इसका गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच गुणा पाँच, और फिर इसका गुणा करेंगे तो पंद्रह गुणा पाँच। ठीक है, तो ये दो बार आ रहा है तो यहाँ पर लिख सकता हूँ दो गुणा पंद्रह गुणा पाँच प्लस पाँच गुणा पाँच। अब देखो पाँच यहाँ पे, मतलब यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, तो पाँच पंजे पच्चीस में कॉमन ले सकता हूँ, तो कितना हो जाएगा ये दो गुणा पच्चीस और यहाँ पे हो जाएगा तीन गुणा पाँच, तो ये तो मैंने कॉमन ले लिया, तो तीन दूनी छः बचा, तो छः प्लस एक तो ये हो जाएगा सात गुणा पच्चीस दूनी पचास, तो सात पंजे पैंतीस यानी तीन सौ पचास, इसका मतलब डी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसके जो बाकी क्वेश्चन हैं वो हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे इसके अगले पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।